गुरु मंत्र शोव में आप सभी का बहुत-बहुत सभागत है मैं हूँ आपके सायर जुनी सक्सेन हमारे साथ है देश के सबसे बड़े गुरु एस्ट्रो साइंटिस्ट जी डी वशेष्ट जी गुरु जी बहुत-बहुत सभागत है आपका मातरानी खुश्या दे सदा सुखवक्षा आज का विशे उन सभी के लिए खास है जिनकी शादी होने वाली है या अभी-अभी शादी हुई है क्योंकि आज हम बात करेंगे लव और अरेंज मैरेज की समाज में अभी भी अरेंज मैरेज को लव मैरेज से थोड़ा बहतर माना जाता है लेकिन आज जानेगे जोतिश के अनुसार किसे लव मैरेज करने चाहिए और किसे नहीं करने चाहिए लव और अरेंज मैरिज से जोड़े और कौन से विशह होंगे ये भी जान लेते हैं कुंडली से जानिये आपकी लव मैरिज टिकेगी या नहीं टिकेगी या अरेंज मैरिज लव मैरिज से ज़ादा टिकती है लव मैरिज के बाद भी क्यों हो जाता है तलाग कैसे बने की जीवन भर साथ निभाने वाली जोड़ी शो की शिरुबात करने से पहले आपको याद दिरा दे कि आप फेस्बुक पर गुरु मंत्र पेज को लाइक कीजे और गुरुदेव से सीधा अपने सवाल कीजे आपके सवालों का जवाब जरूर मिलेगा साथी टीवी स्क्रीन पर जो इमेल आईडी फ्लाश हो रही है उस पर आप मेल कीजे आपको इस शो पर कॉलर भने का मौका मिलेगा और अगर आप गुरुदेव से सीधा संपर्ट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर फ्लाश हो रहे नमबर पर आप कॉल कीजे गुरुदेव आज हम चर्चा करेंगे लव मैरेज और अरेंज मैरेज में तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लव मैरेज नी क्योंकि आजकल के यूबा सबसे जादा चाहते हैं कि वो लव मैरेज करें अपने पसंद का जिवन साथी चुने लव मैरेज कुंडली के हिसाब से किसे करनी चाहिए और किसे नहीं करनी चाहिए बटा पहले तो मैं ये बता दूँ कि आज के समाने के अंदर लव मैरेज की प्रफेंस बढ़ क्यों गई है लब मैरेज कुंडली के हिसाब से किसे करनी चाहिए और किसे नहीं करनी चाहिए बटा पहले तो मैं ये बता दूँ कि आज के जमाने के अंदर लब मैरेज की प्रफरेंस बढ़ क्यों गई है जो लब मैरेज अबड़ा ये है जल्दभाजी का सबूत और अरेज मैरे जो है वो है धहरय का सबूत और आज का लगभग हर किसी के अंदर सेहन शक्ती की कमी हो गई है जिसके चलते हुए संसकारों को अपनाना उनके ओपर अडिक रहना और अपने असूलों को ना तोड़ना ये धहरय लगभग खतम हो चुका है उसका कारण शेहरों के अंदर चाहे वो गाड़ियों का दुआ चाहे एसी में से निकलने वाली गर्मी या किसी और तरह की जो इंडिस्टियन लगती है उनमें से उत्पन होने वाला जितना भी दुआ है गैसे है बेटा ये राहू को जनम देती है यानि कि ये जो धुआ है ये राहू कहलाता है और राहू राहू यानि कि जब ये हवा में मिलकर के हमारे ऑक्सिजन के साथ में अंदर जाता है तो ये हमारी immunity को बिगारता है, सेहन शक्ती को बिगारता है, याद रखने की ताकत को बिगारता है, concentration को बिगारता है और जब ये सब बिगर जाते तो धर्या टूटता है ऐसे में बच्चे को हर वो चीज चाहिए जो जल्दी प्राप्त हो जाए और पसंद की चाहिए ये जो स्रेडिये बनता है बेटा, ये चीज खास तौर पर विप्रेट लिंगी की तरफ बहुत जल्दी अटेक करता और वो भी कौन सा विप्रेट लिंगी वो विप्रेट लिंगी जो हर वक्त नजर के सामने आए और जिसमें खासियत देरे से नाजाच करके सिर्फ ओपरी देखी हुई खासियते देख करके ही प्यार कर पैटना समझें ये जो चीज है बेटा, ये लब मैरीज को ज़्यादा जनम दे रही है और इस पर लब मैरीज होती किनकी है? लब मैरीज उनकी होती है बेटा, जिनकी जनम कुली के अंदर पांचवे घर के अंदर एक दो तीन ग्रेब बैठे हुए हो समझें और उनका संबल लगन और सात्वे घर के साथ में भी हो जैसे अगर मान लेजे किसी का तोला लगन है तो सात्वे सान के उपर میष राशी आई और अगर किसी की मेष लगन है तो सात्वे सान पर तोला आई तो मंगल शुकर अगर मंगर शुकर दोनों मिलकर के अपने जनम कुली के तीसरे घर में या पांचवे घर के अंदर बैठ गये तो समझे लो लब मेरेज पकी है तेका है जो अच्छे योग भी बनते हैं लेकिन इसी तरह से बाकी क्या है जैसे बुद्ध और बस्पति का मिलकर किसी भी तरह से बनता है और ये अपस में जुड़े गुए होते है तो भी लब मेरेज और पांचवे घर में होते हैं फिर तो जरूर और ये एक सीन है लेकिन दूसा सीन एक और है कि पांच में घर के अंदर जो भी ग्रह बैठे गुए हो अगर वो पापी हो जैसे शली ग्राहू के तो ये या सूरे के साथ में पापी ग्रहू के द्रस्टी हो तो ऐसे लोग क्या करते हैं ये लोग प्यार भी करते हैं प्यार करके बहुत जल्दी धैर्या खोकर के शरीलिक संबंद भी बना लेते हैं और सामने वाले को फिर मजबूर करते हैं शादी करने के लिए हैं और ऐसी शादीयें कभी नहीं देते हैं और उसके अंदर कोई नो कोई खराबी आने ही होते हैं पन होती है मंगल और शुक्र का मेल जो मैंने काया कि हाँ यह उत्म भी रहेगा ये भी दोनों मिलकर के मंगल को बद कर देते बुरा कारण ये है पांचवा घर है ब्रस्पती का और ब्रस्पती की खिलाफत करके यानि कि संसकारों की खिलाफत करके अपनी मनमर्जी को अपने पेरेंट्स के उपर हावी करना और संसकारों की प्रवाद ना करना इसका नाम है लंबैस। इसको आज के बच्चे ये modern जमाने के असूल का हवाला देते हैं, अपनी पसंद का हवाला देते हैं, लेकिन बेटा ये वो भी सच है और ये भी सच है जो मैं बता रहा हूँ, ठीक ह ुथ के साथ में संबंद रखते हैं, ग्याद में घर के साथ संबंद रखते हैं मौर बार्वे के साथ रखते हैं tel, विनकी अर्हिं मेरे जीं होती है, ऐसे लोग love affair कि चक्रमी पड़ते हैं उनका काम होता है कि जो भी जीवन साथी मिले वो अच्छा होना चाहिए आदतों का उसकी कमाई अच्छी होनी चाहिए उसके संस्कार अच्छे होने चाहिए और वो सबसे बड़ी बात वो पहले उस घर को पूरे को तोलते हैं और साथ में बच्चे के वहवार को पूरा तोलते हैं और कोशिश करते हैं तब शाली हो तीक है लेकिन इनके बीच में भी अगर पापी ग्रह साथ में मिल जाए चाहे कोई भी मैरिस हो बेटा उसके अंदर खराबी की यह योग बना देता है और अगर ऐसे हालात में पापी ग्रहों का मिश्ण नहीं हुआ जो ऐसे में शादी शुदा जिनकी बहुत बेटर रहती है इस तरह से बेटा लव मैरिज और एरेंग मैरिज इन दोनों को बहुत अच्छी तरह से तोला जा साहता है कि किनकी होगी और किनकी नहीं होगी किसके कुंडली में लव मैरिज के योग होते हैं गुरुजी आपने हमें वो तो बता दिया है लक्षन क्या होते हैं आपसे जाना चाते हैं कि जो लोग लव मैरिज कर लेते हैं और उनके जिंदगी में परिशानिया बढ़ने लगती हैं फिर वो अपने माबाप से भी प्यार करवाते हैं अगर वो शादी तक ले भी जाएं तो ये शादी जादा देने के उसका कारण क्या है ये पापी ग्रहों से कंसर्ण होता है ये खराब ग्रहों से कंसर्ण होता है तो ऐसे में बहुत जल्दी पहले ये होती है कि फलाने को पाना है सामने वाले को पाना है औ और उसके बाद नए शिकार के तलाश में निकल परते हैं, ये दूनों की कुंड़ी के अंदर, यानि की लड़के की कुंड़ी में और लड़की की कुंड़ी में सामान मातरा में होता है, ऐसे में जब भी उसी ग्राय का वापस अफसा आता है, ये कितनी जिर पार आता है, मैं आपको यह भी बता जिता हूँ बेटा कुछ भी हलात हो इसने हर तीन-चार साल बार वापस आना है इस ग्राइजोंगे जो भी concern करता है पाचवे घर के साथ कहीं के तीन साल बार, कहीं के चार साल बार, कहीं के पांस साल बार जब भी यह वक्त आता है उस वक्त में फिर दोबारा पुराने जीवन साथी को छोड़ के नए जगा अटेक्शन बनती है और वो नहीं अटेक्शन पुराने वाले की जो खासेत नोती है उनको बुला देती है और नए वाले की तरफ जुकाफ फिर से बनने लगता है यही कारण है जो एक्स्टा मैडल अफेर को भी जनम देता है यही कारण है जो लब मैरेज को जनम देता है और उसके बाद उसको खराब भी करता है इसलिए सबसे उत्तम तो यह है कि आप अपनी जनम कुली बनवा करके पांचवे घर के ग्रह का इलाज करें और अगर उसका इलाज करके चलते हैं ना प्यार खराब होगा ना प्यार में हुई हुई शादी खराब होगा और ना ही आगे चलके एक्स्टा मैडिटल अफेर की को अच्छत चलते हैं जनम कुली का दूसरा गड़ जिसे हम मंदर भी बोलते हैं बेटा उसको जगाना बेहत ज़रूरी है और उसको जगाने के लिए आप हर सूंबार को थोड़े से चावल और दूर मंदिर में ज़रूर दे करके आए और हर प्रस्पतिवार को चरी की दाल, खल्दी या पीला कपड़ा ये मंदिर में दे करके पड़ी के पाउं हा लगा करके अशिर्वा ज़रूर ले करने हैं जो लोग भी लब मेरिज करना चाहते हैं या कर चुके हैं उनको खास तौर पे इन उपायों का अनुसरन ज़रूर करना चाहिए नहीं तो अपनी जनम कुली दिखा करके उसका पकाई लाज करना चाहिए वरना जब भी ये योग वापस आएगा चाहे तीन साल बाद आए चाहे पान साल बाद आए ये कोई नो कोई हलचल जरूर मचा देगा और मेरेड लाइफ को किसी ना किसी रूप में खराब कर देगा और ये मालो योग अभी ही आया हुआ हो और इसी में ही शादी हो जाए तो बेटा शादी होने के कुछ महीने के बाद ही पहले घरवालों के साथ लड़के शादी करना और कुछ महीने भी ना गुजरना और फौरन तलाग हो जाना ये वाले हलाद ये पहला करता ही रहेगा इसलिए बेटा हमारे बड़े बुजरग शादी लब मैरिज के खिलाफ हुआ करते क्योंकि ये पापी ग्रहों की मर्जी से होती है और पापी ग्रहों की जहां मर्जी होती है बेटा वो स्थिता वहाँ पर कभी नहीं गुरुजी अब बात कर लगते हैं अरेंज मैरेज की अरेंज मैरेज किनकी होती है या आप से जानना चाहते है और अरेंज मैरेज जिनकी खराब हुजाती है उनको क्या उपाई करने चाहिए या पहले से कोई उपाई किये जा सकते है बेलकुर बेटा, बेटा देखो पहले की बात ये रही, पहले तो तब ही संभवय कि अगर इनसान अपनी जनम कुण्ली को पहले दिखा लेता है और उसको पता चलता है तो उसके उपाई करके उन चीजों से बचा जा सकता है, इसका तो यही एक तरीका है। आत्मी हो तो शादी के बार भागया बहुत ही सुंदर खिलता है और बहुत ही अच्छा रहता है और जिनकी के अंदर उचाईयां मिलती है जैसे की बहुत सानी दुनिया का ऐसे हुआ भी होगा। खराब उनकी होती है बेटा जिनके दूसरे और चौथे घर के अंदर पापी ग्रहों का संबंध हो जाए या खराब मंगल बेटा दूसरे या चौथे घर के साथ संबंध बना जाए और आपने एक और चीज़ सुनी होगी कि शादी के बार देखी जाती है चंदर कुनली अगर चंदर कुनली से भी मंगलिक अगर बच्चा हो तो उनकी भी शादी खराब होती है तो ऐसी वस्ता में सिंटम्स क्या होती है अगर सिर्फ और सिर्फ मिया बीबी के अंदर लड़ाई हो उनके विचार ना मिले और एक दूसरे को दोश दे करके बिटा हालात खराब प अंदर एक सिंपल सा उपाए तर्फ तालिस दिन लगाता चार चुवारे लें चार चुवारों को चार गिलास पानी के अंदर उबाल करके उनको ठंडा करके जल परवा कर दें इससे मिया बीबी के आपसी प्रॉब्म में खत्म हो जाए दूसरा योग अगर दूसरे घर के स खास और पर नगत बैसे के लिए गिरावट आए तो बैटा फिर ऐसे में क्या करना चाहिए फिर ऐसे में जितने पापी ग्रहों के जानवर है यानि कि कुटा कववा और भैसा इनको कुछ न कुछ खाने को जरूर देते रहें और केले और कंबल का दान बहुत ज़्यादा बैटा ये करेंगे तो भी उनकी ग्रस्तियें बहुत अच्छी चलेगी पर अगर चौथा घर चौथे घर के अंदर दो ग्रह बड़े खातक होते हैं एक शनी और दूसरा मंगल मंगल अगर चौथे घर का हो तो शादी होते ही घर में कलेश के अवस्था बहुत उपर तक जाती है जिसके अंदर पूरा परिवार ही दुखी होता है फिर दूसरी अवस्था ये होती है कि घर के अंदर लड़ाई जगडा मिया बीबी का भी और बाकी के लोगों का भी मिल करके होता है और जिसके अंदर गुसा शुमार होता है यानि कि गुसे के अंदर आ करके मार पिटाई तक करना अगर ये हलात हो तो 43 दिन 400 ग्राम गुड़ की रेंडी जल प्रवा करने चाहिए और अगर शनी होते हैं तो वो क्या करते हैं आपस में वो जो पीट पीछे बाते करके और एक दूसरे के लिए चुम्लियों वाले हलात पहला करके और एक दूसरे के सार मन मुटाव करके एक च्छत के नीचे रहना लेकिन अलग लग सोना एक दूसरे के अंदर का इंटरस्ट खतम हो जाना और जीवन साथी का आलस पे आलस करते चले जाना वेटा इस तरह के अगर हलात हो तो 43 दिन 400 बढ़ाम गरीबों को दान में देना या जल परवा करना वह जरूरी है और चार ब जरम कुली के साथ में घर के साथ अगर राहू का संबंद हो जाए तो मिया बीबी के अंदर शक की हालात पर आफते हैं आपने देखा होगा कि कई बार बे मतलब बेवजा आने वाले जीवन साथी के उपर शक किया जाता है या होने वाले जीवन साथी के उपर शक किया जात के उसको जल परवा कर दे चांदी का चकोड टुकड़ा अपनीया बीवी दोनों अपने जिब में रखना शुरू करे और चावल चांदी और गंगा जल जावा से जावा मात्रा के अंदर अपने घर पे रखे ताकि ये शक और वहम किसे सब दूर हो और शारी शुदा जिल्गी अच्छी तरह से चाहिए आपको याद दिला दे टीवी स्क्रीन पर जो इमेल आईडी फ्लाश हो रही है गुरुमंत्र एट आई टीवी नेटवर्क डॉट कॉम उस पर आप मेल कीजे अपनी डीटेल्स और फोन नमबर आपको इस शो पर कॉलर दने का मौका मिलेगा और अगर आप गुरुदेव से संपर्थ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर फ्लाश हो रही नमबर पर आप हमें फोन कीजे गुरुदी से चल सा हम आगे भी जारी दखेंगे लेकिन इस वक्त हमारे साथ लाइफ दोशक जोग गए है सोनिया त्यागी जी है गाजियाबाद से बहुत-बहुत स्वागत है आपका सबसे तहरे आप गुरुदेव को अपनी जन किती थी जन का समय और जन का स्थान बताएगी मेरा नम सोनिया त्यागी है सोनिया जी अब आप अपना सवाल कर सकती है स्वामी जी मेरा आप से एक ही सवाल लेकि घर में लक्ष्मी जी का आवाज कैसे हो और मेरे पती की तरक्की कैसे है जड़ा ये जो जनम पत्री मेरे सामने है इसके अंदर स्वामी जी मेरा आप से एक ही सवाल लेकि घर में लक्ष्मी जी का आवाज कैसे हो और मेरे पती की तरक्की कैसे है जड़ा ये जो जनम पत्री मेरे सामने है इसके अंदर खाला की बहुत अच्छे योग बैखे है ब्रस्पत और मंगल के जो कहते है कि जीवन के अंदर तरक्की भी देंगे, समर्दी भी देंगे और बढ़ती उम्र के साथ में समर्दी बढ़ती जाएगी, ये योग है लेकिन यहाँ पर केतू इतनी खराब वस्था के अंदर है कि ये सम्रदी के अंदर के हलात को ऐसे करता जैसे बक्री दूद्ट देगी मीने डाल के अब जिंदगी के अंदर अगर ट्रक की चाहते हो तो बैटा सब से पहले अपने घर के अंदर कुटा पाख और अपने कान चिर्वा करके उसके अंदर सोने की तार या स्टड कुछ भी आप डाज सकते हो हर रोज केसर का तिलक लगाना बेहर ज़्यादा ज़रूरी है और साथ में ही मंगल के उपाई करते रहना और केतु के उपाई करना है इनके लिए क्या करते है बेटा हर साल तीन दिन लगातार काला सफेद कंबल लेके अपने सर से साथ पर उतार के मंदर के अंदर देना और हर साली तरतालीस दिन लगातार तीन केले मंदर पे देना और मंगल के लिए हर मंगलवार को मिठाई का दान करना और गायतरी जब करना बेटा आप यो पाई करके देखिए घर के अंदर खूब अच्छी संवर्दी आने शुरू होगी और आगे बढ़के गिरने के अहलाद कमजोग हो जाएगे अगर आप भी अपनी किस्मत के हल जानना चाहते हैं तो तरीका बहुत ही आसान है गुरुदेव की अप टेल माई लख अब आप अपने फोन में डाउनलोड कर सकते हैं एंड्रॉइट और अपल दोनो तरह के फोन्स में ये अप उपलब्ध है उसके बाद आपकी किस्मत से जुड़े सभी सवालों का जवाब आपको यहीं मिलेगा बेक बाद इक बाफिर से आप सभी का सभागत है आज हम बात कर रहे हैं लव और अरेंग मैरेज की अगर आप भी अपनी किस्मत से जुड़ी समस्याओं का समधान पारना चाहते हैं तो तरीका बहुत ही आसान है गुरुदेव की आप टेल माई लग आप अपने फोन में डाउनलोड कर सकते हैं इंड्रॉइड और आपल दोनों करा के फोन्स में ये एप उपलब्ध है साथ ही आपको याद दिला दे टीवी स्क्रीन पर जो इमेल आईडी फ्लाश हो रही है उस पर आप मेल कीजे आपको इस शो पर कॉलर बनने का माका मिलेगा और अगर आप गुरुदेव से सीधा संपर्थ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर फ्लाश हो रहे नमबर पर आप फोन कीजे गुरुदेव ऐसा कहा जाता है कि अरेंज मेरिज के मुकाबले लव मेरिज में जादा तलाग देखे जाते हैं कुंडली में तलाग के क्या लक्शन होते हैं? और तलाग ना लिया जाए? ना हो इसके लिए क्या उपाए कि ये जा सकते हैं? बेटा लव मेरिज हो रहेंज मेरिज हो? इनके अंदर तलाग की अलग होने की रेशो लगव हराबरी है और उसका कारण क्या है जिसकी भी जनम कुल्ली के अंदर शनी और राहू पाप करने के उपर आगए है और मंगल खराब हो गया मंगल संबंद रखता है तीसरे गर के साथ लगर के साथ में और आटवे घर के साथ और शनी और राहु ये हमेशा शुक गरों को खराब करने का ही काम करते इनका सप्पा मंगल और शनी का और राहु का काम क्या है सहन शक्ती को खत्म कर देते और तीसरे गर का मंगल बिड़ा ये चाता ही ये की गरस्ती बसे और ऐसे में क्या करता है कि शादी के बाद में ये जीवन साथी के प्रती नेरस्ता भरा ये एक तरह का हालाद प्रादा करता है जिसके कारण मिया भी भी एक भी हो पाते या एक दूसरे में कम ये निकाल के अलग पाते हैं दूसरा ये पापी ग्रै जब भी दूसरे और चौते घर के साथ में बोड़ जाते हैं तो उस वक्त में भी खराबी के हालात ये बड़ा ही देते हैं और आदमी को अलग होने के लिए मजबूर कर देते हैं और जादा तर क्या होता है हमारे हिंदोस्तान में जब भी लड़के की या लड़की की शादी करनी हो उससे पहले घर जरूर की करवाना है यानि कि उसके अंदर तोड़ फोड़ करके कुछ नया बनाना लड़के की करनी है तो एक नया कमरा बनाना है और लड़की की करनी है तो उसके अंदर भी सफेदिये करके एका दिवार और निकाल करके लगा करके कुछ चज़ा बढ़ा करके उसे ठीक हर करना है क्यों पिर इससे दारों को ना है शादी के वक्त में जो भी लोग शनी को जगा लेते हैं या टॉयलेट बात्रूम गेट सीड़ी चछत या फर्श के उपर कुछ भी नया बनाते हैं और उसको तोर फोर करके ठीक करते हैं और जनम कुली के अंदर शनी राहू मंगल खराब हों तो बेटा तलाक के योग पकते ह इसी लिए बस शादी से पहले आप पेंट रंग रोगन जो भी करवाना चाते हैं वो करवा के आप अपने घर को ठीक ठाक और अच्छा कर लेएं लेकिन किसी भी तरह की तोर फोर और खास तोर पे घर की चछत के उपर कोई भी कंस्रक्शन या रेनोवेशन भूल के ना करे जो लोग इसको भी अपना करके चलते हैं उनके बच्चों की भी शादी शुदा जिनकी लगबग अच्छी रहते हैं और जो ये करके चलते हैं और वहां शनी रहू और मंगल खराब हो तो वहां पर शादी के थोड़े ही दिनों के बाद में बिटा कुछ भी बुरे हालात पर हो सकते हैं जो कि मिया बीबी को अलग लग करते हैं अगर शादी के पहले ही साल इस तरह के हलात पैदा हो जाए कि तलाग तक की नौबत आने लगे तो बिटा उपाई क्या करता हैं उपाई अब ये सुने हैं एक नार्यल पूजा वाला दस साबुर बदाम और दस बदाम साबुद बुद्ध विश्षिश शरी और नार्यल पाहो बैटा हम इन तीनों ही ग्रहों को निकाल देते हैं ना रहेगा पास और ना बजेगी पास हो यानि कि इन तीनों को निकाल दिया तो शादी शुदा जबगी अपने आप अच्छी हो हो लगे इसके विप्री बार के दिन पीला कपड़ा, चने की डाल, खल्दी ये मंदर बेदे और किसी दिन यहार पे साल में एक आत बार कोई सूनी का बेशक हलका फुलका चल्ला ही सही बेटा वो किसी बज़ुर्ग पंडित के हाथ में डालके उससे पाउहा लगा करके घर के अंदर सुक शांती औ बदी सब कापे से गुर्देख भले कि हम लव मैरिज और अरेंज मैरिज की बात कर रहे हो लेकिन अल्टिमेटली सब चाहते हैं कि शादी के बाद जीवन सुखी रहे, जीवन साथी दोनों सुखी रहे, सहयोग करें, उसके लिए क्या उपाय किये जा सकते हैं। संसकारों को अपना करके चलते हैं, तो हर हालत में शादी शुदा जिनकी अच्छी ही चलेगी जैसे। आने वाली जो बहु है, उसके पाउं के अंदर पायल का पेनाना, और पाउं की उंगलियों में और अंगुठे के अंदर चांदी के बिच्छों पेनाना, सबसे पहले ये हलाद बन जाते हैं कि शादी शुदा जिनकी चलेगी और बहु में धहरे रहेगा। अगर बहु के मांग के अंदर लादंग का सिंदूर और बिंदी लगी रहेगी, तो पती कहीं भी नहीं जा सकता, क्योंकि ये मंगल है। गर में माता और साथ में जो भी बुज़रग इस्तरियां उसके यहां आएं उनके पाउँ हां लगा करके अशीरवा लेना और भोले नाप पे हर रोज अगर हर रोज नहीं तो कम से कम सुम बार के दे जल चडाना बेहर सब्सक्राइए और ब्रेस्पति वार को सुबह और शाम की आरती में जो भी परमात्मा के यहां होती है उनके घर के पास presents जो भी मंदिर जो मर्जी बंदिर ओ बड़ा सुबह और शाम की आरती के अंदर भाग लेना और परमात्मा की आरती करना और परशाद के रूप में कुछ भी पाटना बेटा, ये शादी शुदा जिंदिकी के एक तराकी नीव का पूरी तरह से पत्थर पड़ता है जो हमेशा शादी शुदा जिंदिकी के अंदर पुशादा तो चंदर और बस्पती को अच्छा करना औरत का मंगल का मस्तक पे काइम करना और चांदी पाउं के अंदर औरत के रहना बेटा ये केतू को कभी भी बिगडने नहीं देता और अगर जिस घर का केतू ना बिगड़े यानि की विचार ना बिगड़े उस घर में सदा सुक शांती और समर्दी रहती है एक ये है दूसरा बेटा पापी ग्राहू के जान इनको खुश करने के लिए यानि की शनी ग्राहू केतू और शुक्र को अच्छा जो लोग रखते है उनके यहां वैसे ही कोई भी दुख तक्रीफ ने आती मेरे लाइफ को लेके इसके लिए मैं बार बार उपाए बताता हूँ कि घर की पहली रोटी आदी गाए को आदी से आदी कुटे को और आदी से आदी कोई को डालना बेहर ज़रूरी है कोई अशनी केतू कुता और शुक्र जो है वो गाए होती अगर आप इनको अच्छा रखते हो तो मतलब ही नहीं कि जिन्दगी के अंदर किसी भी तरह के शादी शुदा जिन्दगी के द्वेश आपके कहर में आए और आपको अलग करके जाए आप इतने उपाय करके देखिए शादी शुदा जिन्दगी खुल पच्छी जाए जो जी ऐसा भी देखा जाता है आजकल कि वो बगावत पर आ जाते हैं जिन्दों डिपेंडेंट रहते हैं माबाप पर और क्या उपाय किये जा सकते हैं कि वो सही रस्ते पर जाए तुमने बहुत वाज़िव सवाल किया है और आज के जमाने के अंदर ये पाब्लम इतनी बड़ी हो गई है कि माबाप शर्म के मारे कहीं जाके बता भी नहीं पाते किसी से बात भी नहीं कर पाते और चुप चाप सहने के लिए मजबूर को जाते हैं ये सच बात है बटा अब इस चीज़ को गौर से सुने क्योंकि ये डिपेंड करती है बच्ची की उमर के साथ जिनका बच्चा 15 से 17 साल की उमर के अंदर ही बिगरना शुरूप हो गया और बहुत जल्डी इस एटेक्शन में फसने लगया उनका होता है मंगल खराब और जिनका मंगल खराब होता है 15 सोला साल की उमर के अंदर ही ये एटेक्शन पहला होती है और बच्चा लाग समझाने के बावजूर भी गल्ती करता और जिर्द पे अरा रहता है वो एक बार मना भी कर दे तो तब भी उसी लाइप बेडाता है वो इस योग को ठीक करने के लिए बेटा आपको क्या करता है इस योग को ठीक करने के लिए मिट्टी के लोटे में देसी खान भरके उसे विरान जमीन के अंदर दपना है और 43 दिन 400 ग्राम गुड की रेव डीजल परवा करनी है और तीन धातू का छला सोना तामबा चांदी मिला करके उसकी फिंग फिंगर के अंदर धारण करना है फिर आयता प्रॉपर 17 यह यानि कि 17 साल की उम्र के अंदर अगर बच्चे की पढ़ाई लिखाई से मन बिल्किल विमुक हो जाए उसका पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगे और बार बार उसका विप्रीत लिंगी के पती अट्रेक्शन बनने लगे और किसी एक के साथ नहीं यारी दोस्ती उसकी कई विप्रीत लिंगों के से हाथ बनने लगे यह सत्रवे साल में होता है मैंटा अगर ऐसे हलात हो तो समझ लीजिए बुद्ध खराब होकर और यह बुद्ध खराब होकर के बच्चे की बुद्धी को बिदार देता है दोस्ती लगातार मिटी के लोटे में मिश्यूम भरके उसको मंदल में दिना चाहिए ऐसा चाहे लडगा हो चाहे लडगी हो उसका भीच में से यहां से नाख शेद prior कर्ों के छानवे दिन रखने के बार उसको निकल ढिखत दना चाहे चाहे सोनी किता दालो और प्लस तर्तालीस दिन लगाता चार्सो ग्राम चावल को खल्दी लगा करके उसको चल परमा करता। ये उपाई बेहद जलूरी है। तो ये उमर भी बेटा प्यार करने की एक तरह की पूरी सही नहीं होती और इसके अंदर भी डिसीजन की बार गलत हो जाते हैं। वहाँ जो बटिये जलती है वहाँ ये उस बच्चे के वजन के बराबर पके कोईले पत्थर वाले कोईले ले करके उनको वहाँ पर भेट करना ये बहुत जरूरी है। यानि की जितना बच्चे का वजन है उसके बराबर का लोहा ले करके कोई भी गरीब करने के शादी हो रही है बटा उसके अंदर दान दे दो संदू का लमारी टंक के रो ये करो और साथ ही उस बच्चे की जूटी लगा दो कि हर शनीवार को जाकर के वह भैसे को कुछ ना क जरूर खिला के रहेगा देक है बटा आप यह उपाई करके देखिए ये चोटी उम्र के अंदर होने वाली गलती एक खत्म हो जाएंगी माबाब सुखी होंगे और बच्चा आपका काबिल पर देगा गुरुजी आज लव मैरिज और अरेंज मैरिज की बात हो रही है कुछ दर्शक हमारे ऐसे भी होंगे जिनकी अभी तक शादी नहीं हुई है उम्र बढ़ रही है उनके लिए क्या उपाई आप बताना चाहते हैं कि उनकी भी शादी चल्दी हो जाएं इसके अंदर भी दो तरह के सीन है बिटा केई लोग काम याब होते हैं पड़ाई लिखाई करके बहुत अच्छे काम पर भी चले जाते हैं लेकिन फिर शादी नहीं होती है ऐसे लोगों के क्या है ऐसे लोगों का बिटा ब्रहस्पती खराब होता है लेकिन जो काम तो दे लेकिन मेरे लाइफ नहीं होता है और ये ब्रहस्पती की खराबी शनी और भुद्ध की बजह से होती है तो ऐसे लोगों को शनी और बुद्ध का इलाज जरूर करना चाहिए और वो इलाज क्या है वो इलाज है बिटा हर बुद्वार के दिल मंदिर के अंदर आम का पौद और वो पाट होता है कि आदमी मेनत कर रहा है लेकिन कामजा भी नहीं मिली बार बार कामकाज के अंदर खराबी के योग भी रहते हैं और उधर से शादी की लिए ये खराबी होती है मंगल सूर्य और शुकर के और ये खराबी के अंदर जब तक ये सूर्य और मंगल को ठीक नहीं कर लेते बैटा तब तक यह अच्छे हलाते ही देता हूँ और इसके लिए क्या करना चाहिए इसके लिए करना चाहिए बैटा की 27 दिन लगाता कांसे के कटोरे के अंदर गेरू मिटी भरके उसको जल परवा कर दो और साथ ही हर शुकरवार को गाईं को या हर रोज अगर आप कर सुको तर्तालीस दिन तो बैटा जो खल होती है सरसों की खल लेकर के उसको रातरी को विगोना और सुबा उठकर के भूसे में मिला कर के गाईं को खिलाना तर्तालीस दिन ये करने के बार हर हफ़ते करना शुरू कर दिए है आप देखेंगे थोड़े दिनों के बात में कामकाज भी अच्छा होगा और जीवन साथी के सुख भी प्रावार अगर आप भी हमारे शो से जुड़ना चाहते हैं गुरू जी से अपनी परेशानियों का समधान पाना चाहते हैं तो तरीका बहुत ही आसान है फोन उठाइए और अपने टीवी स्क्रीन पर चल रहे नंबर तर तो रंध कॉल कीजे या आप अपनी परेशानी अमें मेल भी कर सकते हैं बस आप अपनी धीटेल्स के साथ अपनी परेशानी और फोन नंबर लिकर आपसे खुद समपर्ख करेगी और गुरुदेव से शोफर बात करवाएगी रम्हा गुरुल बिश्नु गुरुल देव मधीश्तरा बेकी बाद इक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है आज हम बात कर रहे हैं लब और अरेंज मैरेज की आज का गुरु मंतर जानने की गुरु जी आज शादी की बात हो रहे है तो क्या गुरु मंतर आप हमारे दर्शकों को देना चाहते हैं बेटा अगर शादी शुदा, जिन्दगी और गृस्ति की बाते हु़िए तो आज का गृु मंतर भी किसी से सन्वत है आज के गुरू मंतर में मैं आपको समझाना चाहूंगा कि किस परकार से पापी ग्रै घर में घुसकर के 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 ये आलस को पैदा करने लगते हैं आप देखेंगे कि कई लोग दुपैर को तो बहुत अच्छी तरह से शेव शोग करके आए त्यार हो करके निकलते हैं लेकिन जरा सा आलस पढ़ने के उपर वो नहाते भी नहीं समझें और साथ ही कोशिश यही करते हैं दाड़ी इसलिए रख लेते हैं कि उनको आलस आता है दाड़ी काटने के लिए बेटा अब ये जो योग ये होता है शनी देव घर में आ गए दूसरा जिनकी शादी के आसपास घर के अंदर सीलन का महौल बढ़ने लगे और साथ ही बेटा तरह तरह का इलेक्टरोडिक समान अगर खराब होने लगे तो समय लीजिए पापी ग्रहुने घर के अंदर जमावरा ले लिया है और या घर की नालिये रुकने लगे पापी ग्रहुने जमावरा ले लिया तो अब ये शारी शुदा जिन्दकी को खराब करके रहेंगे और कमभाई भी खराब करेंगे। तो ऐसी अवस्था के अंदर बैटा, इनको निकालने के लिए करना क्या जागी है। इनको दबाने के लिए बेटा सबसे पहले अपनी जिन्दगी के अंदर नियम बना लो कि सुबा सवेरे उठकर के नहाद होकर के आप अपने इसके सामने एक धूपती जरूर चराएं और ऊसके बार में ठोड़ा सा चल और उसमें थोड़ा सा दू डालके बरगर के पेड़ के वब़च आड़ा के गिरिविटी का तरफ लटाना और अपने घर के खानों के अंदर कुछ ऐसा करें कि केसर जरूर इससे मान हो और केसर का इस्तेमाल जिस कदर बढ़ता चला जाएगा बिटा उसी कदर पापी ग्रै अपना पापती आकते चले जाएगे और इसके अंदर जो मजदूर हो बिटा उनको कुछ ना कुछ खाने को देना खास और पे शनी वार को खाने को देना और जो भी इनसान गए माता की सेवा करता रहता है उसको पानी पिलाता है उसको खाना खिलाता है उसकी सेवा करता है बेटा उसकी शादी शुदा का जिन्दगी का जो अधार है सदा ही काइम रहता है और उसके अंदर कराबी के हलाद कभी पैदा नहीं होते हैं तो गौव मता की सेवा करिए और अपनी शादी शुदा जिन्दगी को सदा आख़ाए। आज का शो देखने के बाद आपके मन में शादी से जुड़े कई मिथख तूग गए होंगे। लव और अरेंड मैरिज किसके लिए और क्यों सही होती है इसके जानकारी आपको गुरुदेव में देवी है। बस शादी से जुड़े गुरुदेव के बताएं लक्षनों को आप याद रखिए और उपाय करते रहिए। आज के लिए सिर्फ इतना ही गुरुदेव बहुत बहुत शुक्रियाती सारे जानकारी के लिए। मातरानिक सबको सुखी रखे, खुश्य बख्षरे। अभी के लिए आमें दीजे इजासब, नमस्कार।